ट्रिक आपको मैं बताऊंगा जो है, जो आपके इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन की ट्रिक्स है वो मैं बताऊंगा। इसके बाद फिर गायने की अष्ट स्तरीय अवधारणा आपको मैं पढ़ाऊंगा। फिर जो है अधिगम का वक्र क्या होता है, अधिगम से जो वक्र हैं कौन कौन से वक्र आते हैं, कैसे हम वक्र के माध्यम से अधिगम को दर्शाते हैं वो पढ़ेंगे। और उसके आगे जो है फिर आपके अधिगम के सिद्धांत स्टार्ट होंगे, जैसे आपका उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत है, अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत है, गेस्टाल्टवादी का सिद्धांत है। तो जितने भी सिद्धांत हैं दोस्तों ये हम धीरे धीरे करके पढ़ेंगे। अगर अभी आपने चैनल को मेरे सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज एक थंबनेल जरूर दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरी जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं जो आपके टेट सीटेट एग्जाम के लिए, अध्यापक परीक्षा भर्ती के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो आपको दोस्तों मिलते रहें। तो एंड तक बने रहिए। तो दोस्तों यही कुछ क्वेश्चन है जो आपके बहुत ज़्यादा पूछते हैं और हमको क्या होता है इनमें कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है। इनमें क्या होता है, कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है। तो उनको मैंने क्या किया, एक ट्रिक से तैयार किया और वो ट्रिक मैं आपके सामने लेके आया हूँ और उन ट्रिक को आप अच्छे से सुनिएगा, बड़े ही मज़ेदार हैं। और उससे क्या है, ये वाला आपका क्वेश्चन जो एक से दो क्वेश्चन आपको कभी कभी डाल देता है, लगभग हर एग्जाम में पूछा जाता है, आप ये समझ लीजिए। तो इसको मैं आज जो है आपका क्लियर कर दूंगा। जो है सबसे पहला है मौखिक रूप से सीखने में अक्षमता। मौखिक रूप से क्या है, सीखने में अक्षमता। मतलब क्या है कि आप जब मौखिक रूप से सही से सीख नहीं पा रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, डिस्फेजिया। उसको क्या बोलते हैं, डिस्फेजिया बोलते हैं। पहले मैं सबको बताऊंगा फिर ट्रिक के साथ बताऊंगा। फिर कह रहा है पढ़ने की अक्षमता। कहने का मतलब यह है जब बच्चा सही ढंग से पढ़ नहीं पाता, अक्षमता का मतलब समझ रहे हैं, जब बच्चा सही ढंग से क्या करेगा, पढ़ नहीं पाएगा, तो उसको क्या बोलेंगे, डिसलेक्सिया। उसको क्या बोलेंगे, डिसलेक्सिया। फिर कह रहा है लिखने की अक्षमता। तो लिखने की अक्षमता, जब बच्चा क्या करता है, गलतियां करता है, प्रॉपरली अच्छे ढंग से लिख नहीं पाता, जब वहां पे गलतियां आएंगी तो जब उसकी लिखने की अक्षमता को क्या बोलेंगे, डिसग्राफिया बोलेंगे। फिर कह रहा है गणित संबंधी समस्याएं। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको मैथ्स से लेके प्रॉब्लम रहती है, तो उस विकार को क्या बोलेंगे, डिसकैलकुलिया। डिसकैलकुलिया बोलते हैं। तो सबसे पहले आते हैं हम फर्स्ट नंबर पे अपने ट्रिकी बेस को लेके। तो कह रहा है मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता। क्या कह रहा है, मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता क्या होता है, डिस्फेजिया होता है। तो इसको हम कैसे याद करेंगे, डिस्फेजिया। तो डिस्फेजिया से हम याद ऐसे करेंगे, एक फेजिया नाम की क्या थी, लड़की थी। एक फेजिया नाम की क्या थी, लड़की थी, और वो कहाँ की थी, जम्मू एंड कश्मीर की। वो कहाँ की थी, जम्मू एंड कश्मीर की थी। और आपको तो पता ही है जम्मू कश्मीर की ब्यूटी बहुत ज़्यादा क्या है, पसंद है। आपको भी पसंद होगा, मुझे भी पसंद है। वहाँ का नेचर आप देखिए कितना ज़्यादा सुंदर रहता है। तो वहाँ की जो लड़की थी वो भी क्या थी, बहुत सुंदर थी। वो क्या थी, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद थी, बहुत ज़्यादा क्या थी, पसंद थी। और उसके क्या बनता था, एक डिम्पल बनता था, जो है उसके गालों पे, चीक्स पे क्या बनता था, डिम्पल बनता था। डी से क्या हो गया, डिम्पल बनता था।
जो मुझे क्या करता था, बहुत ही ज्यादा अट्रैक्ट करता था। जो मुझे क्या करता था, बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता था। जब कोई भी चीज आपको अट्रैक्ट करेगी, आपको पसंद आएगी, तो आप क्या करोगे, मैंने सोचा मैं उसको क्या कर दूं, प्रपोज कर दूं। मैंने सोचा कि मैं उसको क्या कर दूं, प्रपोज कर दूं, और प्रपोज करने के लिए मुझे उसको I love you बोलना पड़ता। तो जब I love you बोलना पड़ता, लेकिन मैं क्या कर रहा था, मैं उसको बोल ही नहीं पा रहा था। मैं क्या कर रहा था, मैं उसको बोल ही नहीं पा रहा था। और कैसे बोलना चाह रहा था, मौखिक रूप से, ठीक है, क्योंकि कोई चीज बोलेंगे तो वो क्या होगी, वही तो मौखिक रूप से होगी। और जब हम उसको बोल नहीं पाएंगे, आपका वाइवा होता है आपके एग्जाम में, एग्जाम के टाइम में, तो आप क्या होता है, आपका वाइवा मौखिक ही रूप से तो होता है। तो जब हम उसको मौखिक रूप से उसको प्रपोज नहीं कर पा रहे थे, तो वो क्या हो गया, डिस्फेजिया। फेजिया की क्या थी, फेजिया नाम की एक लड़की थी, कहाँ की थी, जे एंड के, जम्मू एंड कश्मीर की थी। उसके क्या बनता था, डिम्पल बनता था। और जो मुझे क्या करता था, बहुत ही अट्रैक्ट करता था। जो मुझे क्या करता था, बहुत ही अट्रैक्ट करता था। अट्रैक्ट होने पे मैंने क्या करना चाहा, उसको प्रपोज करना चाहा। जब मैंने उसको प्रपोज करना चाहा तो क्या हुआ कि हम उसको मौखिक रूप से बोल ही नहीं पा रहे थे। तो यहां पे क्या हो रहा था, मौखिक रूप का विकार उत्पन्न हो रहा था, अक्षमता उत्पन्न हो रही थी। इसलिए हमने क्या किया, उसको जो है वहां पे पेंडिंग कर दिया और अक्षमता उत्पन्न हुई तो उसको मैंने क्या कहा, डिस्फेजिया। फिर नेक्स्ट है पढ़ने की अक्षमता। पढ़ने की अक्षमता, इसको कैसे याद रखेंगे, इसको बोलते हैं डिसलेक्सिया। तो इसको कैसे याद रखेंगे, आप बहुत ज्यादा जो है जो गांव वगैरह विलेज वगैरह क्षेत्र से अगर आप रिलेटेड हैं तो वहां पे क्या बोलते हैं, अगर मान लीजिए मैंने क्या किया, मुझे कुछ पढ़ने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है, पढ़ने का मतलब क्या हुआ, आपको एक कोई पुस्तक दे दी गई और उसको क्या किया, आपको पढ़ने के लिए कह रहे हैं, तो आप क्या है ऐसा पढ़ रहे हैं, कालम कालम कलम और जो है फल फल, इस टाइप से मैं पढ़ रहा था। तो मुझे क्या हुआ कि मैं सही से पढ़ नहीं पा रहा था। वहां पे एक बैठे जनाब हमसे क्या बोले, वो जो है गांव में देसी लैंग्वेज में बोले, बोले डैला हो का, बोले हमसे डैला हो का। तो डैला बोले हमको, मतलब डैला का मतलब क्या हुआ कि जो गधा होता है, जो हम अपनी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं गधा, तो उसको बोले डैला हो का। तो डैला हो का मतलब क्या हुआ, डिसलेक्सिया, या लास्ट में आया और डा से स्टार्ट हुआ। तो जब पढ़ पढ़ ही नहीं पा रहे थे तो उसको क्या बोल दिया, मुझे बोल दिया डैला, मुझे क्या बोल दिया डैला। तो वहीं से हो गया आपका डिसलेक्सिया। फिर कह रहा है पढ़ने की अक्षमता, तो पढ़ने की अक्षमता मतलब सॉरी लिखने की अक्षमता। नेक्स्ट है आपका लिखने की अक्षमता। जब हमको लिखने की प्रॉब्लम होगी, और आप ये जानते हो, आपने पढ़ा होगा ग्राफ वगैरह सब कुछ पढ़ा होगा, तो ग्राफ क्या होता है, अक्सर ग्राफ जो है हमको लिख के बनाना पड़ता है। और ग्राफ हम कैसे बनाते हैं, ग्राफ कैसे बनाते हैं, लिख के बनाते हैं, और लिख के वही बनाएंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, लिखने की अक्षमता, ग्राफ नहीं बना पाए तो क्या हुआ, लिखने की अक्षमता। और ग्राफ से ही आपका बना है डिसग्राफिया। बस ग्राफ याद रखिएगा, ग्राफ का क्या यूज है, हम लिख के बनाते हैं। ग्राफ का क्या यूज है, लिख के बनाएंगे भाई, मौखिक रूप से तो ग्राफ समझा नहीं सकते, जब हम लिख के बनाएंगे तो यहीं से हो जाएगा आपका डिसग्राफिया। फिर लास्ट में गणित संबंधी समस्याएं।
तो गणित संबंधी समस्याएं क्या है दोस्तों, बहुत ही आसान है। कैलकुलस करते हैं उसमें, गणित में क्या करते हैं, कैलकुलस करते हैं। और जब कैलकुलस मतलब क्या हुआ, आप कोई भी चीज क्वालिफाई करते हैं, अगर पास करते हैं, अगर वो पास नहीं हो पाती तो आपको क्या बोलते हैं, डिसक्वालीफाई हो गए। तो ये डी क्या है, डी आपका जो है निगेटिव प्रोपोजिशन है, आपका निगेटिव सेंस का प्रतीक यहाँ पे जो है वो डी है। बस आगे का आपको मैंने जो ट्रिक बेस बताया है वो याद करना है। और कैलकुलेशन किसमें करेंगे, मैथ में। और मैथ क्या है आपको आती नहीं, तो जब मैथ आपको आएगी नहीं क्या हो जाएगा, ये डिसकैलकुलिया हो जाएगा। तो दोस्तों बेहद आपको मेरे हिसाब से आज का सेशन आपको बेहद पसंद आया होगा। अगर आपको सेशन पसंद आया है तो तुरंत जो है चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों अपने कॉन्टेक्ट में वीडियो को शेयर करिए। जल्दी ही मिलते हैं एक नए सेशन के साथ। जय हिंद।